अस्सलाम students, chapter ten acid base and salt. आज जो Topic हम लोगों ने डिस्कस करना है वो है Titration. अगर हम Titration को डिफ़ाइन करें तो Titration को ऐसे डिफ़ाइन करेंगे, ऐसा प्रोसेस जिससे हम, जिसमें हम क्या करते हैं, प्रैक्टिकली डिटरमाइन करते हैं किसी भी सोल्यूशन का volume which completely react with known definite volume. मतलब इसमें क्या होता है कि हमारे पास एक दो सोल्यूशन होते हैं, हम प्रैक्टिकली डिटरमाइन करते हैं। एक हमारे पास अननोन सोल्यूशन होता है और दूसरा हमारे पास जो होता है उसकी जो मोलरिटी होती है वो हमें नोन होती है। हम प्रैक्टिकल परफॉर्म करके बताते हैं कि आया कि जो हम सोल्यूशन अननोन सोल्यूशन ले रहे हैं उसकी मोलरिटी कितनी है। इस प्रोसेस को हम लोग नाम देते हैं Titration. ये मोस्टली एसिड बेस्ड Titration की जाती हैं जिसमें हम एसिड और बेस को मीन सोल्यूशन बनाते हैं, एसिड और बेस का सोल्यूशन बनाते हैं। इन एसिड और बेस में से किसी एक की जो होती है हमारे पास, ए, किसी एक ही हमारे पास जो मोलैरिटी है वो हमें नॉन होती है, और जिसकी मोलैरिटी दो सोल्यूशन होते हैं हमारे पास, एक ही मोलैरिटी हमें नॉन होगी और एक ही मोलैरिटी हमें नॉन नहीं होगी। और जिसकी मोलैरिटी नॉन होती है उसे हम लोग कहते हैं वो कौन से सोल्यूशन है, वो स्टैंडर्ड सोल्यूशन। कि स्टैंडर्ड सोल्यूशन को अगर हम लोग डिफाइन करें तो स्टैंडर्ड सोल्यूशन ऐसे सोल्यूशन होते हैं जिसकी मोलैरिटी हमें क्या होती है, नॉन होती है। इसको हम लोग क्या करते हैं, एज अ स्टैंडर्ड सोल्यूशन लेते हैं। अगर हम एसिड को एज अ स्टैंडर्ड सोल्यूशन ले रहे हैं, मतलब एच सी एल को हम एज स्टैंडर्ड सोल्यूशन ले रहे हैं, तो जो बेस होगा उसे हम कहाँ लेंगे, ये हम इसके डिफरेंट स्टेप में देखेंगे। अब जो स्टैंडर्ड सोल्यूशन होता है वो हमेशा किस में लिया जाता है, इसके लिए वो ब्यूरेट में लिया जाता है। इसके लिए हमारे पास कुछ स्टेप्स हैं, कुछ अपरेटस वगैरह हमें रिक्वायर्ड होता है। सबसे पहले जो अपरेटस हमें रिक्वायर्ड होता है वो है हमारे पास टाइट्रेटिंग फ्लास्क या फिर round bottom flask. Titrating flask या फिर हम इसे कहते हैं राउंड बॉटम फ्लास्क। इसमें हम लोग क्या करते हैं, इसमें जो मैंने आपको बताया कि दो सॉल्यूशन होते हैं, नॉन सॉल्यूशन को तो हम लोग ले लेते हैं ब्यूरेट में। अब नॉन सॉल्यूशन जिसकी हमें मोलैरिटी मतलब पता है उसे हम स्टैंडर्ड सॉल्यूशन या नॉन सॉल्यूशन जिसकी हमें मोलैरिटी पता है उसे हम लोग क्या करते हैं, फिल कर लेते हैं। ये होता है फिफ्टी सेंटीमीटर क्यूब तक, इसे हम लोग ब्यूरेट में ले लेते हैं। और जिसकी मोलैरिटी हमें नोन नहीं होती, हमने उसकी मोलैरिटी कैलकुलेट करनी होती है, उसे हम लोग क्या करते हैं, टाइट्रेटिंग फ्लास्क, Titration फ्लास्क या फिर किसमें, राउंड बॉटम फ्लास्क में ले लेते हैं। और हम लोग क्या करते हैं कि इंडिकेटर को भी ऐड करते हैं। इंडिकेटर हम लोग नेक्स्ट पढ़ते हैं कि इंडिकेटर हैं क्या हमारे पास।
सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि जिसकी मोलरिटी हमने कैलकुलेट करनी है उससे हम लोग क्या करेंगे, अपने राउंड बॉटम फ्लास्क में वो वाला सोल्यूशन बना हुआ होगा, हम वहाँ से मेजर करके पिपट के थ्रू मेजर करके हम इस टाइट्रेटिंग Titration फ्लास्क पे उसे ऐड कर देंगे। और यहाँ पे हमारे पास स्टैंड होगा, इसे हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पे हम ब्यूरेट को अपना सेट करेंगे और इस ब्यूरेट में हम लोगों ने क्या लिया होगा, हम लोगों ने स्टैंडर्ड सोल्यूशन जिसकी मोलरिटी हमें क्या है नोन है वो लिया होगा। अब हमारे पास एक ब्रांच आ जाती है स्टिक्चोमेट्री ब्रांच। स्टिक्चोमेट्री में हम, हम क्या स्टडी करते हैं, ये एक ऐसी ब्रांच है केमिस्ट्री की जिसमें हम लोग क्वांटिटेटिवली रिलेशनशिप स्टडी करते हैं। किसके बारे में, जो रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के बारे में जो रिलेशन होता है, रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट का जो रिलेशन होता है उसे हम लोग डिस्कस करते हैं इस ब्रांच में। और ये जो है एसिड बेस्ड Titration में ये हेल्प आउट होती है, स्टिक्चोमेट्री को हम लोग मोस्टली यूज़ करते हैं किसमें, Titration में। अब हम लोग एसिड बेस की Titration में परफॉर्म करने लगे हैं, मीन के हम अगर हमारे पास 0.1 मोलर सोल्यूशन है, जिसकी जो 1 मोलर सोल्यूशन है वो हमारे पास है बेस, 0.1 मोलर सोल्यूशन एसिड का भी हो सकता है और बेस का भी हो सकता है, NaOH। तो क्या है कि जो बेस होगी, एसिड, ये बेस है ना, अगर बेस का हमें मोलैरिटी पता है तो एसिड जो होगी वो अननोन होगी। अगर यहाँ पे हम एसिड की जगह, बेस की जगह एसिड ले लें तो फिर क्या होगा कि अननोन मोलैरिटी किसकी होगी, वो बेस की होगी, और उस जो जिसकी मोलैरिटी हमें नोन होगी वो हम क्या करेंगे, वो हम ब्यूरेट में लेंगे। जिसकी भी एसिड हो, चाहे यहाँ पे एसिड हो या फिर बेस हो, जिसकी मोलैरिटी हमें पता होगी हम लोग क्या करेंगे, उसे हम ब्यूरेट में लेंगे। अब सबसे पहले हम लोगों ने क्या करना है, अपनी Titration फ्लास्क लेनी है, उसमें जो जिसकी मोलैरिटी हमें कैलकुलेट नहीं है उसको मेजर करके हम लोगों ने डालना है। वो सोल्यूशन बना हुआ होगा लैब में जिसकी हमने कैलकुलेट करनी है, अननोन सोल्यूशन जो है वो, उसे हम लोगों ने राउंड बॉटम फ्लास्क में डालना है, उस मेजर करके थ्रू पिपट के थ्रू हम लोगों ने मेजर करना है और इसमें डाल देना है। फिर क्या होगा कि हमने अपने ब्यूरेट में क्या किया होगा कि इसमें हमें वो वाला सोल्यूशन दिया होगा, स्टैंडर्ड सोल्यूशन जिसकी हमें मोलैरिटी कैलकुलेट पता है, जिसकी मोलैरिटी हमें पहले ही पता है, कैलकुलेट हमने ही पहले ही की हुई है। अब हम लोगों ने यहाँ पे अपना ब्यूरेट सेट कर दिया, यहाँ पे अपनी Titration फ्लास्क जो है वो रख दी। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम इंडिकेटर के एक दो ड्रॉप जो है वो डालेंगे, ऐड करेंगे क्या, इंडिकेटर। इंडिकेटर का काम क्या है कि इंडिकेटर क्या करेगा, हमें इस पीएच की वैल्यू बताएगा, सर्टेन पीएच देगा हमें, मीन के स्पेसिफिक वैल्यू देगा किसी पीएच। अब पीएच जो होता है, मीन के पीएच की वैल्यू जो 0 टू 14 तो ये हाँ जब हम पीएच को ऐड करेंगे तो ये हमें बता देगा कि ये एसिडिक सोल्यूशन है या फिर न्यूट्रल है या फिर क्या है, बेसिक सोल्यूशन है। मीन के स्पेसिफिक रेंज पे ये हमें वैल्यू देगा किसकी, पीएच की, ठीक है, पीएच वैल्यू देगा इंडिकेटर। और यही हमें किसके बारे में बताएगा, यही हमें एंड पॉइंट के बारे में भी बताएगा इंडिकेटर। पीछे हम लोगों ने दो एसिड के मीडियम में या बेसिस के मीडियम में हम लोगों ने दो इंडिकेटर पढ़े थे, एक मिथाइल ऑरेंज और सेकंड वाला जो फिनोफ्थेलिन। अब क्या करते हैं कि हम लोगों ने ब्यूरेट लगा लिया है, अपनी Titration फ्लास्क ले लिया, उसमें हम लोगों ने सोल्यूशन जो है वो ऐड कर लिया मेजर करके। मीन हम लोगों ने आप कर लें कि हम लोगों ने जो है टेन एम एल सोल्यूशन लिया है, मीन के पाइपेट से हम लोगों ने मेजर करके टेन एम एल जो है सोल्यूशन ले लिया Titration फ्लास्क में, इतना टेन एम एल है हमारे पास। अब क्या होगा कि इंडिकेटर भी हम लोगों ने डाल दिया, यहाँ से हम अपने इंडिकेटर को ब्यूरेट को ओपन करेंगे और ड्रॉप वाइज यहाँ से ये जो ब्यूरेट का सोल्यूशन है ये नीचे आना शुरू हो जाएगा। जैसे ही हम लोग इसे ओपन करेंगे हम इस Titration फ्लास्क को क्या करेंगे, शेक करना शुरू कर देंगे। मीन और इतना भी शेक नहीं करना कि जो हमारा ड्रॉप है, ये जो राउंड बॉटम फ्लास्क है, इसके कन, इसकी साइड से वॉल से जो है टकराए, इतना हमने इसे शेक नहीं करना, बल्कि हम इसे स्लोली स्लोली क्या करेंगे, आहिस्ता आहिस्ता इसे शेक करेंगे और हिलाते रहेंगे, ताकि जो मीन के अगर टेन एम एल हम लोगों ने Titration फ्लास्क में लिया हुआ है तो हमारा जो बेस है वो भी टेन एम एल ही यूज़ हो। क्यों जितने ओ एच आइन हैं, मीन के जितने हमारे पास यहाँ पे एसिड एच पॉजिटिव आइन है उतने ही ओ एच आइन जो है वो यूज़ होंगे इन दोनों सोल्यूशन को न्यूट्रलाइज करने के लिए, ठीक है। तो लास्ट पे जब टेन एम एल यहाँ fifty M L centimetre cube था या एम एल था, तो जहाँ जब ये फिफ्टी से फोर्टी तक ऑलमोस्ट पहुँच जाएगा तो क्या होगा कि हमें यहाँ पे कोई ना कोई कलर जो है वो पता चलना शुरू हो जाएगा। अगर हम लोग बात करें इंडिकेटर की, मिथाइल ऑरेंज हम लोगों ने बात की थी कि एसिडिक मीडियम में मिथाइल ऑरेंज का जो कलर था वो पिंक था और बेसिक मीडियम में जो मिथाइल ऑरेंज का कलर था वो येलो था। यहाँ पे अगर हम लोग एसिड ले रहे हैं, एसिड में जब हम लोगों ने मिथाइल ऑरेंज डाला था तो इसका जो कलर था वो पिंक हो गया था। जब हम यहाँ से बेस को ऐड करना शुरू कर देंगे तो ये जो कलर है ये न्यूट्रलाइज होना शुरू हो जाएगा, तो हमें पता चल जाएगा कि जो हमारा एसिड और बेस दोनों हैं ये क्या हो गए हैं, न्यूट्रलाइज हो गए हैं। मीन के जितने ओ एच आइन थे उतने ही एच पॉजिटिव आइन हैं। तो यहाँ पे जब ये कलर चेंज होना शुरू होगा तब हम लोग कह देंगे कि हमारा क्या, कौन सा पॉइंट आ गया, हमारा एंड पॉइंट पहुँच आया है। मीन कि हमारा जो रिएक्शन है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। एंड पॉइंट या फिर हम इसे कहते हैं इक्विवेलेंस पॉइंट। इस पॉइंट पे हमें पता चल जाता है कि जितनी बेस थे हमारे पास, जितने ओ एच आइन थे उतने ही हमारे पास क्या है कि एच पॉजिटिव आयन दोनों न्यूट्रलाइज हो गए हैं। अब जो रिएक्शन है हमारा वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया, न्यूट्रलाइज हो गया। अगर हम लोग बात करें अपने इंडिकेटर की तो मैंने आपको बताया कि इंडिकेटर क्या होते हैं, ऐसे substance, any substance, substances which give Certain value at specific pH. Mean कि हमें एक वैल्यू देते हैं किसी भी स्पेसिफिक पीएच पे, हमें कोई ना कोई वैल्यू देते हैं, तो उन इंडिकेटर को, उन सब्सटेंसेस को हम लोग क्या नाम देते हैं, उन सब्सटेंसेस को हम लोग इंडिकेटर का नाम देते हैं। मेनली हम लोग एसिड बेस जो titration है उसमें हम दो, अ, इंडिकेटर को यूज़ करते हैं, एक मिथाइल ऑरेंज और सेकंड वन आ जाता है हमारे पास फिनोफ्थलीन। अब एसिडिक मीडियम, एसिडिक मीडियम और बेसिक मीडियम है, इनका क्या कलर होता है? अगर हम मिथाइल ऑरेंज को यूज़ करें एसिडिक मीडियम में तो ये हमें कौन सा कलर देगा? ये हमें कलर देगा पिंक कलर देगा। और बेसिक मीडियम में ये हमें कौन सा कलर देगा? ये येलो कलर देगा, मिथाइल ऑरेंज। अगर हम फिनोफ्थलीन की बात करें तो एसिडिक मीडियम में ये कलरलेस या फिर रिमेन सेम रहेगा, और बेसिक मीडियम में हमें कौन सा कलर देगा? पिंक कलर देगा। और, अ, अगर हम, अ, यूज़ कर रहे हैं, मीन के हम लोग ये दो इंडिकेटर मोस्टली यूज़ करते हैं किसमें? एसिड बेस titration में। एसिड बेस titration में हम लोग, अ, ये जो, अ, इंडिकेटर है ये यूज़ करते हैं। सेकंड हमारे पास कुछ फार्मूलाज आ जाते हैं कि हम इन, अ, ये हम लोग ने titration परफॉर्म करनी है, कल इसकी कैलकुलेशन करनी है, तो हम कौन से फार्मूला यूज़ करेंगे। जो फर्स्ट पे हमारे पास फार्मूला आ जाता है वो है M one V one over N one is equal to M two V two by N two. अब ये एम वन क्या है, we one क्या है, एन वन क्या है। एम वन क्या होगा? मोलरिटी होगी, मोलैरिटी होगी किसकी? जो सोल्यूशन नॉन होगा, स्टैंडर्ड सोल्यूशन होगा उसकी, उसकी क्या होगी? मोलैरिटी होगी। और we one क्या होगा कि कितना वॉल्यूम यूज हुआ है, ये जो वॉल्यूम यूज होगा ये किसकी वॉल्यूम होगा? ये स्टैंडर्ड सोल्यूशन का जो वॉल्यूम है वो यूज्ड होगा, वो है ये, अ, नॉन सोल्यूशन का, वो we one. ये वाला जो we one है वो ये वाला जो वॉल्यूम यूज होगा इसको हम लोग कह देंगे we one. और एन वन क्या है? नंबर ऑफ मोल्स। कोई भी जो भी हम लोग रिएक्शन ले रहे हैं, मीन के एन ए ओ एच ले रहे हैं या एच सी एल ले रहे हैं, इसमें कितने नंबर ऑफ मोल्स हैं, इनमें जो नंबर ऑफ मोल्स हैं वो वन वन होंगे, तो हम लोग कह देंगे वन नंबर ऑफ मोल्स हैं। और एम टू क्या है, ये मोलारिटी होगी अननोन सोल्यूशन, जो हम लोगों ने सोल्यूशन इसमें डाला है उसकी जो होगी मोलारिटी होगी अननोन।
अननोन मोलैरिटी जो होगी सोल्यूशन की उसको हम लोग नाम देंगे एम टू। और we to क्या होगा, we to जितना वॉल्यूम हम लोगों ने मेजर करके इसमें डाला है वो क्या होगा we to. और एन टू क्या होगा, जो यहाँ पे इसकी एसिड है या बेस है इसके नंबर ऑफ मोल्स, तो ये एन टू होगा। ये फर्स्ट फार्मूला था। सेकंड वन फार्मूला डायलेश डाइल्यूशन के लिए जो हम लोग मेनली फार्मूला यूज़ करते हैं वो M one V one is equal to M two V two. ये मोलैरिटी जिसकी हम लोगों ने मोलैरिटी जो हम लोगों ने सोल्यूशन बनाना है और जिसकी हमें नोन है और उसकी मोलैरिटी और जो सोल्यूशन जितना हम लोग सोल्यूशन बना रहे हैं वो, और जो मोलैरिटी हमें कैलकुलेट नहीं है और उसका जितना हम लोगों ने वॉल्यूम लेना है वो वो वाला वॉल्यूम होगा। ये तो थी हमारे पास लिक्विड के लिए। अगर हमारे पास कोई सॉलिड के लिए आ जाए तो हम लोग सॉलिड की कैलकुलेशन कैसे करेंगे, इसकी हम लोग कैलकुलेशन ऐसे करेंगे, मीन हमारे पास अमाउंट इन ग्राम, हम लोग क्या करेंगे मेजरिंग बैलेंस से वो अमाउंट कर लेंगे, अमाउंट इन ग्राम ये हम लोगों ने कैलकुलेट करना है। उसकी हमें क्या पता होगी, मोलैरिटी हमें गिवन होगी, मोलैरिटी को उसके जो भी सब्सटेंस हमें जो भी रिएक्शन जो भी प्रोडक्ट कंपाउंड हमें देंगे उसके क्या करेंगे मॉलिक्यूलर वेट से हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें अमाउंट इन ग्राम मिल जाए। मीन के मोलैरिटी हमें गिवन होगी, उसका मॉलिक्यूलर वेट हम लोग कैलकुलेट करेंगे और साथ में क्या हमें पता चल जाएगी यहाँ पे कोई वैल्यू आ जाएगी 0.2 आ गई या फिर 0.512 आ गई, तो हम क्या करेंगे अमाउंट इन ग्राम अपने मेजरिंग बैलेंस से क्या करेंगे उसे मेजर कर लेंगे। तो इस ये थे हमारे पास फार्मूला कि हम कैसे Titration में फार्मूलाज लगा के कैलकुलेशन कर सकते हैं और प्रोसेस Titration का हम लोग कैसे कर सकते हैं।